Hello everyone, welcome to my YouTube channel GS classes में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज हम अपने इस वीडियो में UPPCS and RO ARO practice set number two को सॉल्व करेंगे। ए प्रैक्टिस सेट कम्प्लीटली सिलेबस के अकॉर्डिंग बनाया गया है, जिसमें जीएस के सभी part as history, geography, polity, economics, science and current affair, इन सभी को इसमें शामिल किया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सही सुमेलित नहीं है? ऑप्शन नंबर ए, मेघालय में भारत के सबसे लंबे रोड आर्क ब्रिज का उद्घाटन किया गया है। ऑप्शन नंबर बी, गुजरात सरकार के द्वारा ड्रैगन फ्रूट का नाम कमलम रखा गया। ऑप्शन नंबर सी, विश्व का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट मध्य प्रदेश राज्य में बनाया जा रहा है। एंड ऑप्शन नंबर डी है, विश्व मौसम संगठन के अनुसार वर्ष 2020 अब तक का दूसरा सबसे गर्म वर्ष है। इसमें कौन सही सुमेलित नहीं है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, विश्व मौसम संगठन के अनुसार वर्ष 2020 अब तक का दूसरा सबसे गर्म शहर नहीं बल्कि तीसरा सबसे गर्म शहर है, बल्कि तीसरा सबसे गर्म शहर के रूप में इसको स्वीकार किया गया है। वहीं भारतीय मौसम विज्ञान के अनुसार वर्ष 2020 अब तक का आठवां सबसे गर्म वर्ष के रूप में स्वीकार किया गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम इंडेक्स 2021 में भारत का स्थान है। ऑप्शन नंबर ए दसवां, ऑप्शन नंबर बी एक सौ बीसवां, ऑप्शन नंबर सी बीसवां एंड ऑप्शन नंबर डी है चौदहवां। इसका राइट आंसर होगा option number B, option number C बीसवां। स्टार्टअप ब्लिंक द्वारा जारी ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम इंडेक्स 2021 में भारत बीसवें स्थान पर है। वहीं पहला स्थान यूएसए को दिया गया है, यूएसए को, दूसरा स्थान ब्रिटेन एंड तीसरे नंबर पर है इजराइल, तीसरे नंबर पर इजराइल है। एक बार जो भी प्रेजेंट टाइम पे या करंट में जितने भी इंडेक्स जारी किए गए हैं उनको देख लेते हैं। वैश्विक साइबर सुरक्षा सूचकांक 2020 में भारत दसवें पायदान पर है। सतत विकास लक्ष्य सूचकांक 2021 में भारत 120वें पायदान पर है। वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स 2021 में इंडिया की जो रैंकिंग है चौदहवीं है। वैश्विक शांति सूचकांक 2021 में इंडिया एक सौ या भारत 135वें स्थान पर है। ग्लोबल होम प्राइज इंडेक्स 2021 में भारत का स्थान 55 है। विश्व प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2021 में भारत 43वें स्थान पर है, यानी फोर थ्री नंबर पर है। कार्सेरा की ग्लोबल स्किल्स रिपोर्ट 2021, इसमें इंडिया की जो रैंकिंग है 67 है। अक्षय ऊर्जा देश आकर्षण सूचकांक 2021 में इंडिया की रैंकिंग थर्ड है। समावेशी इंटरनेशनल सूचकांक 2021, इसमें इंडिया की रैंकिंग 49 है। किसके साथ? थाईलैंड के साथ, यानी समावेशी इंटरनेशनल सूचकांक 2021, इसमें इंडिया और थाईलैंड दोनों ज्वाइंट रूप से 49 नंबर पर हैं। नेक्स्ट है वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2021, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2021, इसमें जो इंडिया की रैंकिंग है 142 है। नेक्स्ट है चांसलर गुड गवर्नमेंट इंडेक्स 2021, इसमें इंडिया की रैंकिंग 49 है, यानी समावेशी इंटरनेशनल सूचकांक and chancellor good government index, इन दोनों में इंडिया की रैंकिंग 49 है। नेक्स्ट है विश्व खुशहाली सूचकांक 2020, इसमें इंडिया की रैंकिंग 139 है। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक, इसमें इंडिया की रैंकिंग 40 यानी 40 है। अगला है भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2021, इसमें इंडिया की रैंकिंग 86 है। नेक्स्ट है ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स 2021, इसमें इंडिया की रैंकिंग 7 है यानी सातवीं है। और अगला है वैश्विक लोकतंत्र सूचकांक 2020, इसमें इंडिया की रैंकिंग 53 है। एंड लास्ट है मानव विकास सूचकांक 2021, इसमें भारत इंडिया की रैंकिंग 131 है, यानी मानव विकास सूचकांक 2021 में भारत का स्थान या फिर भारत का स्थान कितना है, 131वां। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के द्वारा दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा जल विद्युत बांध बनाया गया है? Option number A Japan, option number B चीन, ऑप्शन नंबर सी दक्षिण Korea and option number D Singapore. इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी चीन। हाल ही में चीन के द्वारा विश्व का दूसरा सबसे बड़ा जल विद्युत बांध बनाया गया है। इस बांध का नाम बहतन बांध है। कौन सा? बहतन बांध, जो जिंसा नदी पर, यांगसी यांगसी नदी की सहायक नदी जिंसा नदी पर बनाया गया है। चीन की यांगसी नदी पर ही स्थित प्रो गार्बेज डैम यह दुनिया का सबसे बड़ा हाइड्रो पावर डैम है, यानी दुनिया का सबसे बड़ा हाइड्रो पावर डैम किसके पास है? चाइना के पास है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिताली एक्सप्रेस संबंधित है। ऑप्शन ए भारत बांग्लादेश के मध्य, ऑप्शन बी भारत सिंगापुर के मध्य, ऑप्शन नंबर सी भारत पाकिस्तान के मध्य and option number D Bharat Afghanistan के मध्य। इसका राइट आंसर होगा option number A Bharat Bangladesh के मध्य। असम के न्यू जल जलपाईगुड़ी व ढाका के बीच एक नई यात्री रेलगाड़ी की शुरुआत की गई है, यानी जो मिताली एक्सप्रेस है वो असम व ढाका के मध्य चलाई जा रही है। वहीं मैत्री एक्सप्रेस व बंधन एक्सप्रेस, मिताली एक्सप्रेस के पहले दो एक्सप्रेस और चलाई जाती है, कौन? मैत्री एक्सप्रेस व बंधन एक्सप्रेस, ये दोनों भारत और बांग्लादेश के मध्य यात्री गाड़ी है। दोनों देशों के सहयोग से ही फेनी नदी पर मैत्री सेतु की स्थापना की जा रही है। मैत्री सेतु अगर पूछे कहाँ पर बनाई जा रही है, किस नदी पर, तो फेनी नदी पर। किसकी सहायता से? भारत व बांग्लादेश दोनों संयुक्त रूप से फेनी नदी पर मैत्री सेतु का निर्माण कर रहे हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हथियारों के पांच बड़े निर्यातक देशों का स्थान है। हथियारों के पांच बड़े निर्यातक देशों में चीन का स्थान है। नंबर एक दूसरा, ऑप्शन नंबर बी तीसरा, ऑप्शन नंबर सी चौथा एंड ऑप्शन नंबर डी पांचवा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी पांचवा। सीपरी यानी Stockholm International Peace Research Institute द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार हथियारों के पांच बड़े निर्यातक देश में पहले स्थान पर यूएसए है, दूसरे स्थान पर रशिया है, दूसरे स्थान पर रशिया, थर्ड नंबर पर फ्रांस है, फोर्थ नंबर पर जर्मनी एंड फिफ्थ नंबर पर कौन सा है? चाइना है। फिफ्थ नंबर पर चाइना, इसलिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। वहीं अगर सबसे बड़े आयात आयातक पूछे तो कौन सा होगा? नंबर एक पर सऊदी अरब है और नंबर दो, दो पर इंडिया यानी भारत है। टोटल इंपोर्ट का ग्यारह परसेंट, जितना इंपोर्ट होता है इसका इलेवन परसेंट अकेले सऊदी अरब इंपोर्ट करता है। वहीं इंडिया nine point five total import का जो है भारत अकेले नाइन पॉइंट फाइव परसेंट इम्पोर्ट करता है। किसका? हथियारों का। यानी विश्व के सबसे बड़े आयातक देशों में सऊदी अरब पहले स्थान पर और भारत दूसरे स्थान पर है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टेफन लोफमैन किस देश के प्रधानमंत्री हैं? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए है नॉर्वे, ऑप्शन नंबर बी है Sweden, option number C Finland और ऑप्शन नंबर डी है डेनमार्क। इसका राइट आंसर होगा option number B Sweden. Stefan Lofven ये स्वीडन देश के प्रधानमंत्री हैं। वहीं नॉर्वे के प्रधानमंत्री कौन है? एर्ना सोलबर्ग हैं। फिनलैंड के प्रधानमंत्री सना मेरिन हैं एंड डेनमार्क की प्रधानमंत्री मेटे फ्रेडरिकसेन हैं। कौन है? मेटे फ्रेडरिकसेन ये डेनमार्क के प्रधानमंत्री हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल विंड रिपोर्ट 2021 के अनुसार दुनिया के सबसे बड़े पवन ऊर्जा क्षमता निम्नलिखित में से किस देश के पास है? ऑप्शन नंबर ए चीन, option number B America, option number C है Bharat and option number D Japan के पास। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए चीन के पास। ग्लोबल विंड एनर्जी काउंसिल द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार दुनिया के दो सबसे बड़े पवन ऊर्जा बाजार चीन और यूएसए में नई क्षमता स्थापित हुई है। दुनिया भर में 743 गीगावाट पवन ऊर्जा क्षमता स्थापित की गई है। कितना? दुनिया भर में प्रेजेंट टाइम में 743 गीगावाट गीगावाट पवन ऊर्जा क्षमता है, जिसमें से नंबर एक पे चाइना है और नंबर दूसरे स्थान पर अमेरिका है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश में दुनिया के सबसे लंबे पैदल यात्री पुल का उद्घाटन किया गया है? Option number A Portugal, option number B Spain, option number C France and option number D है जर्मनी। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए पुर्तगाल में।
हाल ही में पुर्तगाल देश में दुनिया के सबसे लंबे पैदल यात्री पुल का उद्घाटन किया गया है। इस पुल का नाम है five one six Arouca, five one six Arouca. ये पुल कहाँ पे बनाया गया है? पुर्तगाल में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा किस दिन को आर्गानिया दिवस घोषित किया गया है? ऑप्शन नंबर ए आठ मई, ऑप्शन नंबर बी दस मई, ऑप्शन नंबर सी बाईस मई एंड ऑप्शन नंबर डी है तेईस मई। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी दस मई। दस मई को संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा आर्गानिया दिवस के रूप में मनाया जाएगा, यानी आर्गानिया दिवस के रूप में मनाए जाने का निर्णय लिया गया है। वहीं आठ मई को आठ मई को विश्व थैलेसीमिया दिवस व विश्व रेड क्रॉस दिवस के रूप में मनाया जाता है। बाईस मई को अंतर्राष्ट्रीय विविधता दिवस के रूप में मनाया जाता है तथा इकतीस मई यानी थर्टी फर्स्ट मई को इंटरनेशनल ईयर सॉरी थर्टी फर्स्ट मई को तंबाकू निषेध दिवस के रूप में मनाया जाता है। आठ मई को विश्व थैली थैलीसीमिया दिवस या विश्व रेड क्रॉस दिवस के रूप में मनाया जाता है। दस मई को आर्गानिया दिवस के रूप में, बाईस मई को अंतर्राष्ट्रीय विविधता दिवस के रूप में तथा इकतीस मई को तंबाकू निषेध दिवस के रूप में मनाया जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ ने किस वर्ष को मोटे अनाजों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया है? ऑप्शन नंबर ए वर्ष 2020, ऑप्शन नंबर बी वर्ष 2021, ऑप्शन नंबर सी वर्ष 2022 एंड ऑप्शन नंबर डी वर्ष 2023। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी वर्ष 2023 यानी 2023 को इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स के रूप में स्वीकार किया गया है। किसके द्वारा? संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित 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 वैदिक देवताओं में किसे उनका पुरोहित माना जाता है? इसको सही कर लीजिए। निम्नलिखित वैदिक देवताओं में किसे उनका पुरोहित माना जाता है? Option number A Agni, option number B Brihaspati, option number C Varun and option number D है इंद्र। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी बृहस्पति। बृहस्पति को वैदिक देवताओं का पुरोहित माना जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, युद्ध भूमि में बड़ी संख्या में सैनिकों के मारे जाने अथवा आहत हो जाने के बाद किस भारतीय गढ़ अथवा राज्य की स्त्रियों ने सिकंदर के विरुद्ध शस्त्र धारण किया था? Option number A Abhisar, option number B Glausai, option number C Kath and option number D Masak. इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी मत्सक। सिकंदर के आक्रमण के समय अश्वक एक सीमांत गणराज्य था जिसकी राजधानी मत्सक थी। कभी-कभी ये भी क्वेश्चन में पूछा जाता है कि मत्सक किस गणराज्य की राजधानी थी, तो किसकी थी? अश्वक गणराज्य की राजधानी मत्सक थी। यूनानी लेखकों के अनुसार सिकंदर के विरुद्ध हुए युद्ध में बड़ी संख्या में पुरुष सैनिकों के मारे जाने के पश्चात यहाँ की स्त्रियों ने शस्त्र धारण किया था, इसलिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी मत्सक गणराज्य। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, संस्कृत के कवि और नाटककार कालिदास का उल्लेख हुआ है। ऑप्शन नंबर ए पुलकेशिन द्वितीय के ऐहोल अभिलेख में, ऑप्शन नंबर बी मिहिर भोज के ग्वालियर अभिलेख में, ऑप्शन नंबर सी कुमार गुप्त प्रथम के कमर कमरदंडा शिवलिंग अभिलेख में एंड ऑप्शन नंबर डी है चंद्रगुप्त द्वितीय के मथुरा अभिलेख में। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए पुलकेशिन द्वितीय के ऐहोल अभिलेख में। ऐहोल प्रशस्ति बादामी के शासक पुलकेशिन द्वितीय के इतिहास को जानने का एक सशक्त माध्यम है। इस लेख की भाषा संस्कृत तथा लिपि दक्षिण ब्राह्मी थी। इस लेख की रचना रवि कीर्त ने की थी। कई बार पूछा गया है कि ऐहोल अभिलेख की रचना किसके द्वारा की गई थी, तो रवि कीर्त के द्वारा की गई थी। प्रशस्ति के अंत में लेखक ने यह दावा किया है कि उसने इसे लिखकर कालिदास तथा भारव के समान यश प्राप्त किया है। अतः इस अभिलेख में कालिदास के साथ साथ किसका नाम आता है, भारवि का भी नाम आता है। ऐहोल अभिलेख में कालिदास के साथ साथ भारव के नाम का भी उल्लेख किया गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन एक सही सुमेलित नहीं है? ऑप्शन नंबर ए ईंट निर्मित मंदिर उज्जैन, ऑप्शन नंबर बी दशावतार मंदिर देवगढ़, ऑप्शन नंबर सी शिव मंदिर Bhumra and option number D Vishnu मंदिर एरड़। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए ईंट निर्मित मंदिर या उज्जैन में नहीं बल्कि कहाँ पर स्थित है, भीतर गांव में स्थित है। भीतर गांव। ईंट निर्मित मंदिर उज्जैन में नहीं बल्कि कहाँ पर, भीतर गांव में स्थित है। वहीं दशावतार मंदिर यह देवगढ़ में स्थित है, शिव मंदिर भुमरा में तथा विष्णु मंदिर या एरड़ में स्थित है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अपने पिता के अभियानों के क्रम में सैनिक छावनी में पैदा हुआ था? Option number A Amoghavarsha Rashtrakuta, option number B Bhoj Parmar, option number C Dharmapala and option number D Nagabhata Pratihara. इसका राइट राइट आंसर होगा option number A Amoghavarsha Rashtrakuta. Rashtrakuta राजा अमोघवर्ष प्रथम का जन्म 800 ईस्वी में नर्मदा नदी के किनारे श्री भावक नामक स्थान पर सैनिक छावनी में हुआ था। इस समय इसके पिता राष्ट्रकूट राजा गोविंद तृतीय उत्तर भारत के सफल अभियानों के बाद वापस लौट रहे थे। यानी सैनिक छावनी में कौन पैदा हुआ था? अमोघवर्ष राष्ट्रकूट। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में सही कथन को चुनिए। पहला कथन है या कथन नंबर एक है, बलबन ने अपनी शासनकाल को शक्तिशाली बनाया और सारी सत्ता अपने हाथ में केंद्रित कर ली। एंड कथन दो है, वह उत्तर पश्चिमी सीमा को मंगोल मंगोल आक्रमण, यहाँ पे होगा मंगोल आक्रमण से सुरक्षित करना चाहता था। कूट है, ऑप्शन नंबर ए है कथन एक व दो दोनों सही है। ऑप्शन नंबर बी है कथन एक सही है लेकिन कथन दो गलत है। ऑप्शन नंबर सी है कथन एक व कथन दो दोनों गलत है। एंड ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कथन एक व दो दोनों सही है। गयासुद्दीन बलबन दिल्ली सल्तनत में गुलाम वंश का शासक था, जिसने बारह से लेकर बारह सौ सत्तासी ईस्वी तक शासन किया। इसने सम्राट के पद को दैवीय घोषित कर सारी सत्ता अपने हाथ में केंद्रित केंद्रित कर ली तथा बलबन के द्वारा ही सिजदा व पाबोस प्रथा की शुरुआत की गई। कई बार एग्जाम में ये भी पूछता है कि सिजदा व पाबोस प्रथा की शुरुआत किस शासक के द्वारा की गई थी, तो वह बलबन के द्वारा, यानी गुलाम वंश के शासक बलबन के द्वारा किया जाता है। बलबन का संबंध रक्त और लौह नीति से भी किसका किसका संबंध है? बलबन का संबंध है। बलबन ने मंगोलों के आक्रमण की रोकथाम करने के उद्देश्य से उत्तर पश्चिम सीमा पर सुदृढ़ दुर्गों का निर्माण कराया था, इसलिए कथन एक व कथन दो दोनों सही है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, तारीख यामिनी किसके द्वारा लिखी गई है? Option number A Nizamuddin, option number B Minhajuddin bin Sirajuddin, option number C Ziauddin Barani and option number D Al Utbi. इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी अल उतबी, यानी तारीख यामिनी या अल उतबू अल उतबी की रचना है। वहीं तबकात ए अकबरी, तबकात ए अकबरी किसकी रचना है? निजामुद्दीन की है। और तबकात ए नासरी, तबकात ए नासरी किसकी है? मिनहाजुद्दीन बिन सिराजुद्दीन की। जियाउद्दीन बर्नी के द्वारा कौन सी रचना लिखी गई है? तो तारीख फिरोज शाही, तारीख फिरोज शाही के लेखक जियाउद्दीन बर्नी है, यानी तबकात नासरी निजामुद्दीन के द्वारा लिखी गई है। तबकात नासरी ये मिनहाजुद्दीन बिन सिराजुद्दीन के द्वारा लिखी गई है। तारीख फिरोज शाही ये जियाउद्दीन बर्नी की रचना है तथा तारीख यामिनी या अल उतबी के द्वारा लिखी गई है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन एक मुगल सम्राट द्वारा नियुक्त बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल था? Option number A Sarfaraz Khan, option number B Murshid Quli Khan, option number C Ali Vardi Khan and option number D Shujauddin Muhammad Khan. इसका राइट आंसर है option number B Murshid Quli Khan. Mughal सम्राट फर्रुखसियर द्वारा 1717 ईस्वी में मुर्शीद कुली खान को बंगाल का गवर्नर यानी सूबेदार नियुक्त किया गया। मुर्शीद कुली खान की मृत्यु के पश्चात उसका दामाद शुजाउद्दीन बंगाल का सूबेदार बना, जिसे तत्कालीन मुगल सम्राट मुहम्मद शाह रंगीला द्वारा मान्यता प्रदान की गई। अतः मुगल सम्राट द्वारा स्वतंत्र रूप से नियुक्त बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल या अंतिम गवर्नर मुर्शीद कुली खां था। मुर्शीद कुली खां था। यह किसके द्वारा नियुक्त किया गया था? तो मुगल सम्राट फर्रुखसियर के द्वारा, मुगल सम्राट फर्रुखसियर के द्वारा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? सॉरी, निम्नलिखित में कौन सही सुमेलित है? Option number A William Wedderburn the great divide, option number B Jawaharlal Nehru Hind Swaraj, option number C Ram Manohar Lohia the guilty man of India's partition and option number D है Mahatma Gandhi glimpses of the world history. इसका राइट आंसर है option number C Ram Manohar Lohia के द्वारा the guilty man of the guilty man of India's partition का संबंध, यानी the guilty man of India's partition का संबंध राम मनोहर लोहिया से है। द ग्रेट डिवाइड या, या the great divided Bharat Pakistan विभाजन पर एच वी हार्ड हार्डसन द्वारा लिखी पुस्तक है। द ग्रेट डिवाइड किसके द्वारा? हार्डसन द्वारा लिखी पुस्तक है। वहीं हिंद स्वराज, इसके लेखक महात्मा गांधी, हिंद स्वराज के लेखक महात्मा गांधी है। The guilty man of India's partition, इसके लेखक राम मनोहर लोहिया तथा glimpses of the world history के लेखक जवाहरलाल नेहरू हैं। जवाहरलाल नेहरू हैं। Glimpses of the world history के लेखक जवाहरलाल नेहरू हैं, इसलिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑपरेशन पोलो का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? Option number A Subhash Chandra Bose, option number B Vallabh Bhai Patel, option number C Iqbal and option number D Batukeshwar Dutt. इसका राइट आंसर होगा option number B Vallabh Bhai Patel. Operation Polo का संबंध वल्लभ भाई पटेल के साथ है। वहीं सुभाष चंद्र बोस, इनका संबंध भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के हरिपुरा तथा त्रिपुरी त्रिपुरी या हरिपुरा अधिवेशन से है। और वहीं इकबाल का संबंध 1930 के मुस्लिम लीग के इलाहाबाद अधिवेशन से है तथा बटुकेश्वर दत्त ये सेंट्रल असेंबली में बम फेंके जाने के कारण ये प्रसिद्ध हैं। कौन? बटुकेश्वर दत्त। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एक मंदाकिनी नदी के किनारे अवस्थित नहीं है? निम्नलिखित में कौन एक मंदाकिनी नदी के किनारे अवस्थित नहीं है? Option number A Gaurikund, option number B Rambara, option number C Govind Ghat and option number D Gupt Kashi. इसका राइट आंसर है option number C Govind Ghat. Gaurikund, Rambara, Gupt Kashi ये तीनों मंदाकिनी नदी के किनारे अवस्थित है, जबकि गोविंद घाट यह अलकनंदा व लक्ष्मण गंगा नदी के किनारे स्थित है। गोविंद घाट किसके तट पर स्थित है? अलकनंदा व लक्ष्मण गंगा नदी के किनारे अवस्थित है, इसलिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मटर की पत्ती विहीन प्रजाति है। Option number A Arkel, option number B Azad matar, option number C Aparna and option number D L one one six. इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी अपर्णा। मटर की पत्ती विहीन जाति अपर्णा है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बरानी द्वीप किस फसल की किस्म है? ऑप्शन नंबर ए अरहर, ऑप्शन नंबर बी सरसों, ऑप्शन नंबर सी धान एंड ऑप्शन नंबर डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी धान। बरानी द्वीप ये धान की प्रमुख फसल है। बरानी द्वीप, नरेंद्र शंकर, नरेंद्र सुक्सा, सम्राट, लालमती ये सब धान की प्रजातियां हैं। ये सब किसकी प्रजातियां हैं? ये सब धान की प्रजातियां हैं। वहीं बहार, अरहर की कौन सी प्रजाति है? बहार। बहार जो है ये अरहर की प्रजाति है। हमारा नेक्स्ट, और ये सरसों की कौन सी प्रजाति है? पूसा, सरसों की पूसा बोल्ड, पूसा जय किसान एंड वरुणा। ये सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं कि पूसा बोल्ड किसकी प्रजाति है या फिर बहार किसकी प्रजाति है। तो बहार जो है वो अरहर की प्रजाति है तथा पूसा बोल्ड व पूसा जय किसान तथा वरुणा ये सरसों की प्रमुख प्रजातियां हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दलहनी फसलों में संतुलित खाद्य का अनुपात है। ऑप्शन नंबर ए एक अनुपाते दो अनुपाते दो, ऑप्शन नंबर बी तीन अनुपाते दो अनुपाते एक, ऑप्शन नंबर सी चार अनुपाते दो अनुपाते एक एंड ऑप्शन नंबर डी है दो अनुपाते एक अनुपाते एक। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, एक अनुपाते दो अनुपाते दो। दलहनी फसलों में संतुलित उर्वरक उर्वरक का अनुपात एक अनुपाते दो अनुपाते दो होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? ऑप्शन नंबर ए क्लीवलैंड लोहा एवं इस्पात, ऑप्शन नंबर बी है डेट्रायट मोटर गाड़ी, option number C Mesabi range कोयला क्षेत्र एंड ऑप्शन नंबर डी है फिलाडेल्फिया पोत निर्माण। इसका राइट आंसर होगा option number C Mesabi range कोयला क्षेत्र। मेसाबी रेंज का संबंध कोयला क्षेत्र से नहीं बल्कि लौह अयस्क से है। किससे? लौह अयस्क से है। वहीं क्लीवलैंड यह लोहा इस्पात के लिए प्रसिद्ध है, डेट्रायट मोटर गाड़ी के लिए तथा फिलाडेल्फिया यह पोत निर्माण के लिए विश्व प्रसिद्ध है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक अवध निम्नलिखित में से कौन एक आबद्ध देश नहीं है, यानी कौन एक लैंडलॉक कंट्री है? हमारा ऑप्शन नंबर ए है उज्बेकिस्तान, ऑप्शन नंबर बी है किर्गिस्तान, ऑप्शन नंबर सी है Tajikistan and option number D है अजरबैजान। इसका राइट आंसर होगा option number D Azerbaijan. Azerbaijan एक भू आबद्ध देश नहीं है। वहीं उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान तथा ताजिकिस्तान ये तीनों भू आबद्ध देश हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन एक सही सुमेलित नहीं है? कोयला क्षेत्र और दूसरा क्या है? देश है। जो कोयला क्षेत्र में कुजबास रूस में है, दूसरा है बी, ऑप्शन नंबर बी है रेड बेसिन चीन में, ऑप्शन नंबर सी है ब्रिस्टल जर्मनी में एंड ऑप्शन नंबर डी है न्यू साउथ वेल्स ऑस्ट्रेलिया में। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी ब्रिस्टल। जो कोयला क्षेत्र ब्रिस्टल है ये ब्रिटेन में नहीं बल्कि यूनाइटेड किंगडम में, कहाँ सॉरी जो कोयला क्षेत्र ब्रिस्टल है ये जर्मनी में नहीं बल्कि यूनाइटेड किंगडम में, यूनाइटेड किंगडम में पाया जाता है। वहीं कुजबास क्षेत्र या कुजबास कोयला क्षेत्र रूस में है, रेड बेसिन कोयला क्षेत्र चीन में है तथा न्यू साउथ वेल्स कोयला क्षेत्र, न्यू साउथ वेल्स कोयला क्षेत्र यह ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। इसलिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाली योजना संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए मृदा अपरदन से, ऑप्शन, ऑप्शन नंबर ए मृदा प्रबंधन से, ऑप्शन नंबर बी वायु प्रबंधन से, ऑप्शन नंबर सी फसल प्रबंधन से एंड ऑप्शन नंबर डी जल प्रबंधन से। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी जल प्रबंधन से। 27 जनवरी 2003 को हरियाली योजना का शुभारंभ किया गया जिसका संबंध जल प्रबंधन से है। 27 जनवरी 2003 को हरियाली, हरियाली योजना का शुभारंभ किया गया और हरियाली योजना का संबंध जल प्रबंधन से है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसने तिब्बत पठार के ऊपर वर्ष 2005 में ओजोन आभा मंडल, जिसे ओजोन हेलो के नाम से जाना जाता है, का पता लगाया है था? Option number A Molina, option number B Farman, option number C G W Kent Moore and option number D है मार्कस रेट। इसका राइट आंसर है option number C G W Kent Moore. Toronto विश्वविद्यालय के वैज्ञानिक जी डब्ल्यू कैंट मूर के नेतृत्व में अनुसंधानकर्ताओं ने वर्ष 2005 में तिब्बत पठार के ऊपर ओजोन हेलो का पता लगाया था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक वायु प्रदूषण की रोकथाम की एक यांत्रिक विधि नहीं है? Option number A wick filter, option number B cyclone collector and option number C cyclone separator तथा ऑप्शन नंबर डी है साइक्लोन डिवाइडर। इसका राइट आंसर होगा option number D cyclone divider. Cyclone divider यह वायु प्रदूषण की रोकथाम की एक यांत्रिक विधि नहीं है। वहीं big bag filter, cyclone collector and cyclone separator ये वायु प्रदूषण के रोकथाम के लिए एक यांत्रिक विधि है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंदी बनाए गए व्यक्ति के मौलिक अधिकारों की रक्षा की रक्षा किस अनुच्छेद से प्रदत्त है? ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद पंद्रह, ऑप्शन नंबर बी अनुच्छेद सत्रह, ऑप्शन नंबर सी अनुच्छेद इक्कीस एंड ऑप्शन नंबर डी अनुच्छेद बाईस। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी अनुच्छेद बाईस। संविधान के अनुच्छेद बाईस में कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और विरोध से संरक्षण प्रदान किया गया है। किसी व्यक्ति को जो गिरफ्तार किया गया है, ऐसी गिरफ्तारी के कारण से यथा यानी ऐसी गिरफ्तारी के कारणों से यथाशीघ्र अवधक अवगत कराए बिना अभिरक्षा में निरुद्ध नहीं रखा जाएगा या अपनी रुचि के विधि व्यवसायी यानी वकील से परामर्श करने और प्रतिरक्षा कराने के अधिकार से वंचित नहीं रखा जाएगा। इन सब की व्यवस्था किस अनुच्छेद में की गई है? मौलिक अधिकार के तहत अनुच्छेद 22 में की गई है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन नागरिकता के अर्जन हेतु शर्तों को नियत करने के लिए सक्षम है? ऑप्शन नंबर ए चुनाव आयोग, ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर सी संसद एवं राज्यों की विधानसभाओं में सम्मिलित रूप से एंड ऑप्शन नंबर डी है संसद। इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी संसद। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 11 आर्टिकल आर्टिकल 11 यानी अनुच्छेद 11 में यह स्पष्ट किया गया है कि संसद संसद जो है, संसद को नागरिकता के बारे में विधि बनाने की संपूर्ण शक्ति होगी। इस शक्ति के प्रयोग से संसद में नागरिकता अधिनियम 1955, नागरिकता अधिनियम 1955 जिसमें अभी हाल ही में संशोधन किया गया है, नागरिकता अधिनियम 1955 अधिनियमित किया गया, जिसमें नागरिकता के अर्जन और समाप्ति के बारे में विस्तार से उपबंध किया गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? ऑप्शन नंबर ए मूल अधिकार, ऑप्शन नंबर बी राज्य के नीति निर्देशक तत्व, ऑप्शन नंबर सी संविधान के उद्देश्य एंड ऑप्शन नंबर डी संविधान के उपचारों का अधिकार। इसका राइट आंसर है option number B, option number C संविधान की उद्देश्य। भारतीय संविधान की उद्देशिका को संविधान की आत्मा कहा जाता है। के एम मुंशी ने इसे राज राजनीतिक जन्मपत्री यानी पॉलिटिकल होरोस्कोप कहा है तथा सुभाष कश्यप ने कहा है कि संविधान शरीर है तो प्रस्तावना उसकी आत्मा है, प्रस्तावना आधारशिला है तो संविधान उसकी उस पर खड़ी अट्टालिका है। ये किसके द्वारा कहा गया है? सुभाष कश्यप के द्वारा। कभी कभी कथन दे दिया जाता है और पूछा जाता है कि यह किसके द्वारा कहा गया है, तो यह सुभाष कश्यप के द्वारा कहा गया है। वहीं के एम मुंशी ने उद्देशिका को राजनीतिक जन्मपत्री के रूप में स्वीकार किया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन एक नए राज्यों के निर्माण के लिए संवैधानिक उपबंध नहीं है? ऑप्शन नंबर ए किसी राज्य का क्षेत्र बढ़ाकर, ऑप्शन नंबर बी किसी राज्य का क्षेत्र घटाकर, ऑप्शन नंबर सी किसी राज्य का नाम परिवर्तित कर एंड ऑप्शन नंबर डी है एक राज्य संघ राज्य क्षेत्र में शामिल कर सकेगा। ऑप्शन नंबर डी क्या है? एक राज्य संघ राज्य क्षेत्र में शामिल कर सकेगा। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन, आर्टिकल, आर्टिकल तीन यानी अनुच्छेद तीन के अनुसार किसी राज्य की सीमाएं बदले, बदलने, नए राज्य का निर्माण करने तथा उनके नामों में परिवर्तन करने का अधिकार केवल संसद को दिया गया है। राज्यों को यह अधिकार प्राप्त नहीं है। इसलिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राज्य व्यवस्था में निम्नलिखित में से सर्वोच्च कौन है? ऑप्शन नंबर ए सर्वोच्च न्यायालय, ऑप्शन नंबर बी संविधान, ऑप्शन नंबर सी संसद एंड ऑप्शन नंबर डी धर्म। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी संसद। भारतीय, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में संविधान सर्वोच्च है। इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी नहीं बल्कि ऑप्शन नंबर बी। भारतीय राज्य व्यवस्था में संविधान सर्वोच्च है, यही राज्य व्यवस्था के स्वरूप और उद्देश्य का निर्माण करता है। इसलिए इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी संविधान। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वाधार योजना का संबंध है। ऑप्शन नंबर ए अद्वितीय पहचान हेतु, ऑप्शन नंबर बी पुरुषों हेतु रोजगार, ऑप्शन नंबर सी है कठिन परिस्थितियों में महिलाओं के लिए एंड ऑप्शन नंबर डी है वरिष्ठ नागरिकों हेतु साझा गृह की व्यवस्था। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी कठिन परिस्थितियों में महिलाओं के लिए। स्वधा-, स्वाधार योजना यह कब प्रारंभ की गई थी? दो हज़ार एक दो में। स्वाधार योजना दो हज़ार एक दो में इसकी शुरुआत की गई थी और इसका संबंध कठिन परिस्थितियों में महिलाओं के लिए है, यानी कठिन परिस्थितियों में महिलाओं को वित्तीय सहायता देने के लिए स्वाधार योजना का शुभारंभ किया गया वर्ष दो हज़ार एक दो में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक संस्था ग्रामीण अवस्थापना विकास कोष के अर्थ प्रबंधन को संचालित करती है? Option number A RBI, option number B NABARD, option number C वित्त मंत्रालय एंड ऑप्शन नंबर डी है ग्रामीण विकास मंत्रालय। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी नाबार्ड। ग्रामीण अवस्थापना विकास कोष की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ, उन्नीस सौ पंचानवे छियानवे में, पंचानवे छियानवे। ग्रामीण अवस्थापना विकास कोष की स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे छियानवे में ग्रामीण आधारभूत ढांचे के वित्तीयन हेतु की गई थी। वर्ष उन्नीस सौ बयासी में स्थापित नाबार्ड यानी National Bank for Agricultural and Rural Development द्वारा इसके अर्थ प्रबंधन का संचालन किया जाता है। इसलिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी नाबार्ड। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक व्यक्ति एक संवेदनशील तराजू पर खड़ा है, यदि वह गहरी सांस अंदर लेता है तो तराजू की रीडिंग क्या होगी? ऑप्शन नंबर ए बढ़ेगी, ऑप्शन नंबर बी घटेगी, ऑप्शन नंबर सी रीडिंग पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा एंड ऑप्शन नंबर डी है वह बढ़ेगी या घटेगी, यह वायुमंडलीय दबाव पर निर्भर करेगा। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी घटेगी। व्यक्ति के गहरे सांस लेने में तराजू की रीडिंग घटेगी, अर्थात तराजू द्वारा व्यक्ति का वजन कम दर्शाया जाएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीरे की बिक्री में भार की इकाई कैरेट में होती है। भार की इकाई कैरेट में होती है। एक कैरेट बराबर होता है ऑप्शन नंबर ए सौ मिग्रा के, ऑप्शन नंबर बी दो सौ मिग्रा के, ऑप्शन नंबर सी तीन सौ मिग्रा के एंड ऑप्शन नंबर डी है चार सौ मिग्रा के। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी दो सौ मिग्रा के, यानी एक कैरेट का एक कैरेट बराबर कितने होते हैं? दो सौ मिलीग्राम के बराबर होता है। एक कैरेट बराबर दो सौ मिलीग्राम के बराबर होता है। और कैरेट किसकी इकाई है? तो हीरे की इकाई, हीरे के भार की इकाई कैरेट है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, National Bureau of Plant Genetic Resources स्थित है। ऑप्शन नंबर ए नई दिल्ली में, ऑप्शन नंबर बी कोलकाता में, ऑप्शन नंबर सी मुंबई में एंड ऑप्शन नंबर डी चेन्नई में। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए नई दिल्ली में। National Bureau of Plant Genetic Resources यह नई दिल्ली में स्थित है। फ्रेंड, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you for watching my video. जय हिंद।